Hello guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी एक सीरीज चल रही थी Uttarakhand Gk वाली, यूके जीके, जिसका पार्ट 59 है आज। देखिए इससे पहले पार्ट 58 तक अपलोड हो चुके हैं चैनल पे। काफ़ी महत्वपूर्ण ये सामान्य ज्ञान के प्रश्न हैं जो कि अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। मैं बात करूं उत्तराखंड जो Uksssc के समूह गो एग्जाम होते हैं, जिसमें समीक्षा अधिकारी और आबकारी सिपाही, प्रवर्तन सिपाही, कनिष्ठ सहायक सभी एग्जाम इंक्लूड हैं। इसके साथ साथ यूकेपीसीएस का जो प्रारंभिक पेपर होगा और लोअर पीसीएस का जो प्रारंभिक पेपर होगा, उसमें उत्तराखंड पोर्शन से जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये सीरीज है। देखिए परीक्षा वाणी में आपको अमूमन काफ़ी क्वेश्चन मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे काफ़ी छोटे-छोटे क्वेश्चनों को काफ़ी एनालिसिस करने के बाद मैं आपको देता हूँ वीडियोज़ के माध्यम से। तो बस एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें और जो भी नए लोग हैं अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि उत्तराखंड से संबंधित कोई भी जॉब नोटिफिकेशन हो, कोई भी रिजल्ट हो या उत्तराखंड सामान्य ज्ञान की सीरीज हो, सबसे पहले आपको मिलती हैं डीसीपी पे, Devbhoomi Career Point. तो आज ही सब्सक्राइब कर ले फ्रेंड्स, वेट न करो और बेल आइकन को भी दबा ले, क्योंकि जब भी नई वीडियो डालूं मैं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो आज Uttarakhand Gk का पार्ट 59 है, इसमें भी डिस्कस करेंगे कुछ महत्वपूर्ण उत्तराखंड सामान्य अध्ययन के क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे इसमें, प्रसिद्ध दिदुरी ताल कहाँ स्थित है? तो देखिए परीक्षा वाणी में अमूमन काफ़ी तालों का जिक्र है, लेकिन दिदुरी ताल आपको मुश्किल से मिलेगी। वहाँ पे दिदुरी ताल की लोकेशन है ऊखीमठ, रुद्रप्रयाग जनपद में। नेक्स्ट देखिए सौक खरक जो कि चमोली में स्थित है, आरक्षित क्षेत्र किस वन्य जीव हेतु संरक्षित है? तो सौक खरक जो है चमोली में, ये आरक्षित किया गया है हमारे राज्य पक्षी मोनाल के लिए। देखिए आरक्षित क्षेत्र वो होता है जो स्पेशली किसी जीव के लिए वहाँ पे कुछ कंडीशंस रखी जाती हैं, उनका जो जैसे कुछ प्रजाति विलुप्त होने की कगार पे होते हैं, कुछ प्रजातियों को हम ह्यूमन से खतरा रहता है, तो ऐसे क्षेत्रों को सरकार के द्वारा आरक्षित क्षेत्र में डिक्लेयर किया जाता है ताकि वहाँ पे लोगों की जो एक्टिविटीज हो वो कम हो जाए। ठीक है, इसके साथ साथ मैं बोलना चाहूँगा जो आसन बैराज है, आसन बैराज संरक्षित क्षेत्र है प्रवासी पक्षियों के लिए। देखिए प्रवासी पक्षी क्या होते हैं, जो एक पार्टिकुलर सीजन में उस प्लेस पे आते हैं उसके बाद चले जाते हैं। ठीक है, तो आसन बैराज में ऐसा ही होता है, अमूमन देखने को मिलता है वहाँ पे प्रवासी पक्षी आते हैं जाते हैं, इसलिए उस प्लेस को यहाँ पे आरक्षित किया गया है। ठीक है, आरक्षित का मतलब है रिजर्व्ड, रिजर्व किया गया है। तो ये समझना, जैसे सौक खरग यहाँ पे मोनाल के लिए है, ऐसे कांचुला खरग एक प्लेस है, प्रजनन केंद्र है, वहाँ पे आपने पढ़ा होगा, वो कस्तूरी मृग के लिए है। ठीक है, समझ पाए होंगे। नेक्स्ट देखिए उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो बात हो रही है यहाँ पे उत्तराखंड हाई कोर्ट। तो उत्तराखंड हाई कोर्ट स्टेबल हुआ था 9 नवंबर 2000 को, जब राज्य बना था उसी तिथि को हाई कोर्ट भी रन कर गया। ठीक है, ध्यान रखेंगे, काफ़ी बार इसमें कंफ्यूज होता है, कुछ बुक्स में डिफरेंट डेट भी दी गई है।
अगला देखिए, राज्य में हिमालय दिवस किस वर्ष से प्रारंभ हुआ था? हिमालय दिवस जो कि राज्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है 9 सितंबर को, ठीक है, 9 सितंबर कल की डेट में हमने सेलिब्रेट किया था और ये शुरू हुआ था सन 2015 से, ये महत्वपूर्ण तिथि है। अगला है, राज्य की कौन सी फिल्म कुली बेगार प्रथा से संबंधित है? तो देखिए कुली बेगार प्रथा, इसके बारे में मैंने काफ़ी बार डिस्कस किया है उत्तराखंड एमसीक्यूज में भी। कुली बेगार प्रथा पे बारीकी से निरीक्षण करते हुए एक मूवी बनाई गई थी, उसका नाम था मधुली, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और ये कुमाऊनी भाषा की फिल्म है मधुली, जो कि रिलेट करती है कुली बेगार प्रथा से। अगला देखिए, मध्यकालीन उत्तराखंड में चमोली व उत्तरकाशी क्षेत्र के लिए प्रयुक्त शब्द क्या है? तो देखिए मध्यकालीन उत्तराखंड में कुछ ऐसे ग्रंथों में उत्तरकाशी और जो चमोली का कंबाइन एरिया था, उस कंबाइन एरिया को टंकड़ के नाम से संबोधित किया जाता था। कहने का मतलब उत्तरकाशी और चमोली के पार्टिकुलर जो जॉइंट एरिया को क्या बोला जाता था? टंकण या टंकण, महत्वपूर्ण है। अगला देखिए, किस वर्ष गढ़वाल क्षेत्र भीषण अकाल से ग्रस्त रहा? तो देखिए गढ़वाल में भीषण अकाल पड़ा था सत्रह सौ पचानवे में। तो 1790 में कुमाऊं पे गोरखाओं का राज हो गया था और सत्रह सौ पचानवे में गढ़वाल में भीषण अकाल पड़ा और 1803 में वहाँ पे भयानक भूकंप आया, जिसके फलस्वरूप गोरखाओं ने गढ़वाल की तरफ भी कूच किया था और गढ़वाल को बाद में खुड़बुड़ा के युद्ध के बाद अपने कब्जे में ले लिया। तो ये दो ट्रेजेडी थी गढ़वाल में उस उस टाइम पे, जब भीषण अकाल भी पड़ा और उसके कुछ सालों बाद वहाँ पे भीषण भूकंप भी आया। इस वजह से गढ़वाल जो राजतंत्र था वो कमज़ोर हो चुका था, इसका लाभ उठाया तत्कालीन गोरखाओं ने। नेक्स्ट देखिए, राज्य के किस स्थान को भारत का एडिनबरा कहा जाता है? तो भारत का एडिनबरा नाम से फेमस प्लेस है राज्य का मसूरी, जिसका उपनाम है पहाड़ों की रानी भी बोला जाता है, पर्वतों की रानी भी। अब एडिनबरा शब्द क्या है इसको जान लीजिए। Edinburgh is a place in Scotland, ठीक है। तो स्कॉटलैंड में एक टूरिस्ट स्पॉट है, काफ़ी बड़ा सिटी है एडिनबरा। जैसे लंदन है इंग्लैंड की मैं पार्टिकुलर बात करूं, क्योंकि यूके तो पूरा होता है, मैंने आपको बताया इंग्लैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड और उसके साथ साथ स्कॉटलैंड जब मिलते हैं तब उस पूरे एरिया को बोला जाता है यूनाइटेड किंगडम। तो एडिनबरा भी लंदन के बाद दूसरा ऐसा शहर है यूके का जहाँ पे मोस्ट टूरिस्ट जाते हैं घूमने। इस वजह से भारत का एडिनबरा भी बोला जाता है मसूरी को, क्योंकि मसूरी भी उत्तराखंड का एक ऐसा हिल स्टेशन है जहाँ पे काफ़ी पर्यटक जाते हैं, ठीक है, समझ पाएंगे। नेक्स्ट देखिए, धामू बूढ़ा के वंशज ये किसकी रचना है? तो धामू बूढ़ा के वंशज ये लिखा है रघुनंदन सिंह टोलिया ने। देखिए आप डायरेक्टली कभी कभी यूके ट्रिपल एस सी कंफ्यूज करने के लिए आपको शॉर्ट नेम दे देगा, रघुनंदन सिंह टोलिया की जगह आर एस टोलिया दे देगा, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है, समझ पाएंगे। नेक्स्ट देखिए, वर्ल्ड हर्बल इंसाइक्लोपीडिया को संकलित करने वाले व्यक्ति कौन है? तो देखिए वर्ल्ड हर्बल इंसाइक्लोपीडिया ये संकलन किया है बाबा रामदेव के काफ़ी करीबी माने जाने वाले आचार्य बालकृष्ण ने। जैसे कि आप नाम से समझ पा रहे होंगे वर्ल्ड हर्बल, यहाँ पे जो सभी प्रकार की जो औषधियाँ हैं उन पर रिसर्च करना, उनके बारे में विस्तार जानकारी इसमें दी गई है। तो आचार्य बालकृष्ण और जो अभी पतंजलि के फाउंडर हैं बाबा रामदेव, देश की सबसे बड़ी एक हिसाब से एफएमसीजी बन के उभर रही है पतंजलि, और इस, इसको संकलित किया है आचार्य बालकृष्ण जी ने, ये महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, यूकेडी के प्रथम अध्यक्ष डीडी पंत का निजी पेशा क्या था? तो यूकेडी उत्तराखंड क्रांति दल, इसके जो पहले अध्यक्ष बने देवीदत्त पंत, डीडी पंत भी बोला जाता है इनको। इनका जो पर्सनल प्रोफेशन था वो क्या था? तो ये शिक्षाविद थे। जब यूकेडी नहीं बनी थी उससे पहले ये फॉर्मर वाइस चांसलर रह चुके थे किसके? कुमाऊं यूनिवर्सिटी के, कहने का मतलब उपकुलपति बोलते हैं जिसको, ठीक है। तो शिक्षाविद थे, उसके बाद राजनीति में उतरे। नेक्स्ट देखिए, आज़ाद हिंद फौज में कुल कितने गढ़वाली सैनिक थे? ये फैक्ट वाला क्वेश्चन हो गया। देखिए, आज़ाद हिंद फौज जो कि संगठित की थी सुभाष चंद्र बोस ने भारत को आज़ादी दिलाने के लिए, इसमें गढ़वाली सैनिकों का काफ़ी रोल रहा था। 2500 सैनिकों ने आज़ाद हिंद फौज में यहाँ पे भाग लिया और जिसमें से लगभग 900 सैनिक हमारे शहीद हो गए थे। तो काफ़ी गढ़वाली सैनिकों की जो वहाँ पे आज़ाद हिंद फौज में इनके काफ़ी वर्णन हैं, इनके साहस के वर्णन हैं वहाँ पे, ठीक है। तो याद रखना आपने कि 2500 सैनिकों ने उत्तराखंड से किसमें भाग लिया? आज़ाद हिंद फौज में। नेक्स्ट देखिए, राज्य के किस जनपद में प्रसिद्ध मक्खन उत्सव मनाया जाता है? तो मक्खन उत्सव मैं कह सकता हूँ butter festival. Butter festival celebrate किया जाता है उत्तरकाशी में, और ये दयारा, स्पेशली दयारा में होता है, और मेनली इसका नाम है, मुख्यतः इसका नाम है अढूंढी उत्सव, ठीक है, ध्यान रखेंगे, अढूंढी उत्सव इसको बोला जाता है, और इसका उपनाम बोला जाता है मक्खन उत्सव, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, भोटिया समुदाय में तत्सत व दामोला क्या है? तो भोटिया समुदाय में ये दो शब्द प्रीफर करते हैं किसको? विवाह प्रथाओं को। तो देखिए, मैंने भोटिया समुदाय पे एक पूरा आपको डिस्क्रिप्टिव वीडियो दिया है, अगर वो वीडियो आपको देख, देखेंगे आप वो वीडियो तो तब आपको समझ में आएगा ये प्रथाएं क्या होती हैं, ठीक है। कन्या पक्ष को मांगने जाया जाता है या कन्या पक्ष का वहाँ पे पे किया जाता है, कन्या बोलते हैं ना, कन्या धन वाला भी होता है वहाँ पे कि कन्या के लिए धन चुकाया जाता है। तो इस टाइप का इसमें क्या क्या प्रथाएं हैं वो सभी आपको भोटिया वाली वीडियो में मिलेंगी, तो आप देख लीजिएगा। उत्तराखंड की प्रमुख जनजातियों वाली प्लेलिस्ट है, वहाँ पे भोटिया जनजाति एक बार जरूर देखें। नेक्स्ट देखिए, राज्य में माता सुखरो देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो माता सुखरो देवी का मंदिर स्थित है कोटद्वार पौड़ी गढ़वाल में। नेक्स्ट देखिए, गोरा अठठावली त्यौहार किस जनजाति में मनाया जाता है? तो गोरा अठठावली त्यौहार ये मनाया जाता है वनराजी जनजाति में। नेक्स्ट देखिए, ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान नामक प्रयोगशाला राज्य में कहाँ स्थित है? महत्वपूर्ण है देखिए, ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान, इसकी लोकेशन है शांति कुंज हरिद्वार में। देखिए, इस जो संस्थान है या इस प्रयोगशाला का मेन उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य हम बोल सकते हैं आध्यात्म और विज्ञान के मध्य संयोजन स्थापित करना है। यहाँ पे रिसर्च होते हैं, संबंधों को स्थापित किया जाता है कि विज्ञान और आध्यात्म में क्या संबंध है, प्रैक्टिकल किया जाता है कि आध्यात्म से किन किन चीज़ों का इलाज संभव है या आध्यात्म का जो लेवल है किस लेवल तक जा सकता है इंसान, उससे क्या क्या अचीव कर सकता है। तो इस टाइप के सभी शोध होते हैं ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान में, जो कि स्थित है शांतिकुंज हरिद्वार में।
नेक्स्ट देखिए, पर्वतीय क्षेत्रों में प्रचलित शब्द नौनाज क्या है? तो ये महत्वपूर्ण है। तो पर्वतीय क्षेत्रों में आज भी नौनाज शब्द काफ़ी मशहूर है। ये रिफर करता है देवताओं हेतु अर्पित अनाज को। देखिए फ्रेंड्स, जब भी उत्तराखंड में कोई फसल तैयार होती है, वो गेहूं की फसल हो, मड़वे की फसल हो, धान की फसल हो, पहाड़ी क्षेत्रों में आज भी ये देखा जाता है जब वो फसल तैयार होती है, फसल की मड़ाई के बाद जो भी अनाज कलेक्ट होता है उस अनाज का पहला हिस्सा देवताओं के लिए सुरक्षित रख दिया जाता है। इसी सुरक्षित हिस्से को बोला जाता है नौनाज। ये महत्वपूर्ण है, हमारी संस्कृति से जुड़ा हुआ शब्द है, बड़े एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आपको समझना चाहिए। इसी को बोलते हैं नौनाज, मतलब कुल जो हमारी फसल होती है, फसल उपज में से पहला भाग जो देवताओं को समर्पित होता है, that is called नौनाज। ठीक है, समझ पाए होंगे। अगला है, राज्य में हिमालय दर्शन योजना का शुभारंभ कब हुआ था? तो हिमालय दर्शन योजना शुभारंभ हुआ था 7 फरवरी 2015 से। अगला क्वेश्चन है, बद्री द क्लाउड फिल्म के निर्माता कौन है? तो देखिए, बद्री द क्लाउड ये फिल्म बनी है पहाड़ में जो पलायन प्रचलित है, बेरोजगारी है और पहाड़ में घटित जो भी आपदाएं हैं, तो संजय सिंह ने बद्री द क्लाउड फिल्म के माध्यम से बड़े अच्छे ढंग से इसको पिरोया है। अगर ये फिल्म आप देखेंगे तो आपको इसमें पहाड़ का वास्तविक दर्द दिखेगा, पलायन का, बेरोजगारी का और पहाड़ी आपदाओं का जो हम फेस करते हैं। आपने याद रखना है बस, बद्री द क्लाउड जो फिल्म है इसके निर्माता व निदेशक दोनों हैं संजय सिंह। नेक्स्ट देखिए, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग Ukssssc का गठन कब हुआ था? देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि मैं जितनी वीडियोस दे रहा हूँ, जो भी टॉपिक आज उत्तराखंड के लिए आ रहे हैं, ये मोस्ट रिक्वायर्ड टॉपिक है किसके लिए? Ukssssc के एग्जाम के लिए। तो आप जिस आयोग के थ्रू एग्जाम दे रहे हैं उस आयोग का गठन तो आपको याद होना ही चाहिए। Ukssssc का गठन हुआ था 17 सितंबर 2014 को और इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर है देहरादून में। नेक्स्ट देखिए, राज्य पुष्प ब्रह्म कमल की औसत ऊंचाई कितनी होती है? देखिए, फैक्ट वाइज क्वेश्चन बनते हैं Ukssssc के एग्जाम में। मैं हमेशा बोलता हूँ ब्रह्म कमल की औसत ऊंचाई जो एवरेज हाइट होती है वो होती है 20 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, बगौली डैम किस नदी पर स्थित है या बगौली बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये स्थित है पिंडर नदी पे और ये 72 मेगावाट की परियोजना है। उत्पादन जो टोटल क्षमता है 72 मेगावाट की है। नेक्स्ट देखिए, बाराही देवी मंदिर को स्थानीय लोगों द्वारा किस नाम से संबोधित किया जाता है? तो बाराही देवी मंदिर मैंने आपको बता दिया, जहाँ पे प्रसिद्ध बग्वाल मेला होता है, जिसकी मैंने एक इंडिविजुअल वीडियो दी थी आपको बग्वाल मेला करके, जिसमें लाइव वीडियो दिखाया था मैंने बग्वाल मेला कैसा होता है, कैसे लोग पाषाण युद्ध वहाँ पे प्ले करते हैं। आप उत्तराखंड वाली प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं वो। और बग्वाल मेले बाराही मंदिर को जो स्थानीय लोगों द्वारा बोला जाता है वो बोला जाता है गौरी द्यूल। ध्यान रखेंगे, गौरी द्यूल बोला जाता है बाराही देवी मंदिर को। अब इसका अर्थ समझता हूँ, समझाता हूँ मैं आपको। गौरी का मतलब होता है गुफा, द्यूल का मतलब होता है देवालय, गुफा में जहाँ पे देवालय स्थित है, ठीक है, इसको बोला जाता है गौरी द्यूल। बाराही देवी को जो लोकल लोग हैं उस गांव के, उस प्लेस के, वो बोलते हैं गौरी द्यूल। तो क्वेश्चन यहाँ पे घूम के बन सकता है, राज्य में गौरी द्यूल कहाँ स्थित है, ऐसे क्वेश्चन आ जाएगा। तो आपको अगर पता ही नहीं होगा कि बाराही देवी मंदिर को ही बोला जाता है तो कैसे आप लोकेशन जज कर पाएंगे, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें मैं काफ़ी पिरो के लाता हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आप एक भी क्वेश्चन में कंफ्यूज ना हो एग्जाम में।
नेक्स्ट देखिए, बागुडियार व जिमी घाट हिमानिया किस ग्लेशियर श्रेणी में स्थित हैं? तो बागुडियार और जिमी घाट ये हिमालय हैं और पार्टिकुलर हिस्सा है ये किसका, मिलम ग्लेशियर का। देखिए मिलम ग्लेशियर कुमाऊं जोन का सबसे बड़ा ग्लेशियर है, सबसे बड़ा हिमनद है कुमाऊं का, ठीक है। और इसी के अंतर्गत काफ़ी यहाँ पे छोटे छोटे हिमालय जैसे बागुडियार, बागुडियार हो गया, इसमें जिमी घाट हो गया, रालम हो गया, और उसके बाद काफ़ी यहाँ भी याद नहीं आ रहा मेरे को, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको अच्छे से जब ग्लेशियर वाली वीडियो आएंगी मेरी। अभी ग्लेशियर का टॉपिक आया नहीं है, जिसमें हम सभी ग्लेशियरों के अंतर्गत आने वाली मुख्य हिमालयों को भी याद करेंगे, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना कि बागुडियार और जिमी घाट हिमालय स्थित है मिलम श्रेणी में। अगला देखिए, कण्व आश्रम किन पर्वत पादों पर स्थित है? देखिए उत्तराखंड के आपने मोस्ट एग्जाम दिए होंगे, जो एक्सपीरियंट कैंडिडेट हैं उन उनको पूछा गया होगा क्वेश्चन कि कण्व आश्रम किस नदी तट पर स्थित था। तो ये तो मालिनी नदी के तट पर स्थित था, ये तो सबको ही पता है। लेकिन कण्व आश्रम की जो लोकेशन है जहाँ पे वो बसा हुआ है, किन पर्वत पादों पर बसा हुआ है, मतलब उसके आसपास कौन से पर्वत हैं, तो उनके आसपास जो पर्वत हैं वो हैं हेमकूट व मणिकूट पर्वतों के पादों पर स्थित है कण्व आश्रम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, राज्य में सबसे लंबा झूला पुल किस नदी पर स्थित है? तो राज्य में सबसे लंबा झूला पुल की मैं बात करूं, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है सस्पेंशन ब्रिज। सस्पेंशन ब्रिज जो सबसे बड़ा है वो है भागीरथी पर, जिसकी लेंथ है 440 मीटर और ये मोटर व्हीकल सस्पेंशन ब्रिज है, कहने का मतलब इस पर गाड़ियाँ भी चलती हैं, ठीक है, समझ पाएंगे। तो लेकिन क्वेश्चन बनेगा कि सबसे लंबा झूला पुल कहाँ पर स्थित है, तो आपको याद रखना है भागीरथी पर, जो कि 440 मीटर लंबा है। तो फ्रेंड्स ये थे UttarakhandGk MCQs part 59 में इंक्लूड किए हुए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा, ये क्वेश्चन कैसे थे, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे टॉपिक के साथ और डिस्कशन करेंगे अन्य महत्वपूर्ण फैक्टों के बारे में भी और एग्जाम के लिए जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। बस आप चैनल के साथ बने रहिए और अच्छे से अपनी स्टडी भी कीजिए, बिल्कुल स्ट्रेस ना लीजिए। एग्जाम जब भी होगा बस आप तैयार रहिए, स्टडी करते जाइए, मेहनत करते जाइए और सक्सेस एक दिन ज़रूर मिलेगी। इसी आशा के साथ मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।